आप सभी का स्वागत है आप अपने यूटुब चैनल पीके ट्रेडी नमबर वन पे तो देखेंगे आज फ्रेंड्स आप लोगों के साथ आज बताने वाले हैं कि हिस्टरी का हना हिस्टरी का कुछ इन्पोटेंट कोश्चन बिवियाई को कोश्चन बताने वाले है आप लो चेप्टर बाई चेप्टर आप लोगों के साथ अब्यक्टिव कराएंगे तो चलिए चलते हैं कोश्चन को शुरुआत करते हैं तो कोश्चन है फ्रेंड्स कोश्चन क्या है तो देख लिजिएगा कोश्चन आपका चलिए कोश्चन आपका है फ्रेंड्स देख लिजे क्या होने वाला है चलिए तो कोश्चन हम देख लिते हैं क्या है चलिए कोश्चन है फ्रेंड्स एरोप का मरीज किसे कहा जाता है एरोप का मरीज किसे कहा जाता है फ्रेंड्स ध्यान दिजेगा हां सर जी तो ये तो आपको याद होगा तो इरोप का मरीजedor आफ़िनUMर ए हो jayएगा याद होगा ना तुर्की किस को काते हैं वाई तुर्की को काते हैं ठीक है ठीक है तो अगला कोशन देखिएगा फ्रेंड्स अगला कोशन आपके सामने हैं तो आपका इंसर हो जाएगा उपसर नमर a में नहीं हो जाएगा चलिए तो अगला पॉस्चन और यहां देख लिए का का रहा है कि एरोपिय सब्यता का पालना किस देश को कहा जाता है फ्रेंड्स बता दिजिए एक बार कोमेंट में लिख करके बता दिजिए क्या होगा तब जानेंगे कि आप लोग आना महिनत बहुत कड़ी महिनत से कर रहे हैं तो आपका एंसर हो जाएगा फ्रेंड्स याद हो जाएगा यौनान ओप सन नमरम ड्य हो जाएगा फ्रेंड्स क्या करा रहा है एत्ली इटली के एक ही करन का मसिहा कहा जाता है किसको बताईएगा किसको कहा जाता है फ्रेंड्स जी सर तो आपका एंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चलिए कॉमिट में जाल दीजे तो आपका एंसर हो जाएगा इटली का मसिहा किसे कहा जाता है इटली के एक इकरन का तो आपको याद रखना है option number B हो जाएगा आपका answer ठीक है option number B हो जाएगा ठीक है यस सर चलिए तो अगला question देखते हैं अगला question क्या कर रहा है friends चलिए क्या कर रहा है अगला question है friends चलिए इरोप इरोपिये सब राष्टबाद से परवावित हो करकिस भारतिये सासक जेकोबिन कलव की अस्थापना की बताइए जी सर तो आपका answer होने वाला है यहाँ पे है ना option number B हो जाएगा option number B होगा friends याद रखिएगा option number B ठीक है option number B हो जाएगा चलिए तो अगला question देखते हैं friends अगला question आपके सामने क्या है हना आपके सामने दिया गया है क्या है देखिए फ्रांस की करांसी का परमुख कारण क्या था बताइएगा फ्रांस की करांसी का परमुख कारण क्या था हना तो आपका answer हो जाएगा friends जी सर आपका इंसर हो जाएगा ओपसन नमर भी हो जाएगा ओपसन नमर भी हो जाएगा तो चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन क्या है फ्रेंड्स चलिए अगला कोशन देखते हैं तो अगला कोशन क्या है देख लिजिए अगला question है friends चलिए अगला question है क्या कराए कि मेजनी का समंद किस संगठन से था मेजनी का समंद किस संगठन से था बताईएगा जी sir तो देख लिजे लाल सेना है और उसके बाद क्या है कारबुनरी है फिलिप के हेटरिया है तो आपका answer हो जाएगा option number B हो जाएगा कारबुनरी क्या हो जाएगा तो अगला question देखते हैं अगला question क्या करा रहा है चलिए तो अगला question आपके सामने है कि फ्रांस में किस आशक बंस के अश्तापना अबियूगना कांगरेस के द्वारा की गई थी प्योज़ा, लुक दूज़ा, अग्ला कोशून है अगला कोश्चन क्या कहा गया है, किसने अपनी कुट नीती के बल पर इटली की समस्या को संपुन इरोप की समस्या बना दिया इरोप की समस्या बना दिया बताइएगा तो आपका एंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका एंसर क्या होगा बताइएगा कॉमेंट में जरूर बताइए तो आपका एंसर हो जाएगा ओफसन नमर ए हो जाएगा बिलियम पर्थम कहां का साथ सकता बताईएगा जी सर तो आपका एंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बताईएगा तो आपका एंसर होने वाला है बिलियम पर्थम कहां का नहीं साथ सकता बताईएगा आपका answer हो जाएगा option number B याद रखिएगा friends जी sir ये तो हलका question आप लोगों के साथ हो रहा है तो आप लोग याद कर लिजेगा जालवे रिंग किस अंस्ता किस राज किस राज ने की बताईगा जालवे रिंग किस अंस्ता किस राज ने की option आपके सामने दिया गया है तो आपका answer हो जाएगा option number A हो जाएगा परसाने चलिए तो अगला question देखते हैं अगला question क्या है हंगरी की भासा क्या थी हंगरी की भासा क्या थी तो आपको याद रख रहा है हना चलिए आपका हो जाएगा answer option number B मेग यार ठीक है तो अगला कोश्चन अगला कोश्चन क्या कर रहा है फ्रेंड्स यंग इटली का संस्थापक कौन था बताईएगा तो यंग इटली का संस्थापक आपका एंसर हो जाएगा मेजनी क्या हो जाएगा option number C क्या होगा option number C हो जाएगा friends मेजनी हाना चलिए तो अगला question अगला question आपके सामने क्या का रहा है दखिए कि 19-20 सवतावदी में इरोप राष्टवाद के विकास का क्या परिणाम हुआ क्या परिणाम हुआ friends बताईएगा तो आपका answer होने वाला है तो आपका answer क्या होगा बताईए जी sir तो आपका answer हो जाएगा option number D याद रखिएगा friends राष्टी राष्टी राजियों के अस्थापना ठीक है तो अगला question देखिए अगला question क्या का रहा है कि नेपुलियन सहीता किस वर्स लागू की गई नेपुलियन सहीता किस वर्स लागू की गई friends बताईएगा जी sir तो आपका answer हो जाएगा option number D option number D हो जाएगा 1804 में हो जाएगा friends याद रखना है option number D हो जाएगा 1804 में तो अगला question आपके सामने निकल के आया है friends चलिए तो आप देख लिजिए friends क्या होने वाला है चलिए बेना कॉंग्रेस समीलन जिसको बलते हैं Congress कॉंग्रेस का ध्यक्ष कौन था बताईएगा जी sir तो आपका answer हो जाएगा friends आपका answer होने वाला है option नमर D हो जाएगा मेटर्निक हो जाएगा friends एकदम याद होगा आपको तो आगला question देखिए कि मेटर्निक बेवस्था का उदाई क्या था मेटर्निक बेवस्था का उदाई क्या था friends जी sir तो आपका answer होने वाला है क्या होगा friends बताईएगा तो आपका answer क्या होगा जी sir चलिए तो आपका answer हो जाएगा चलिए option नमर C हो जाएगा याद रखिएगा option नमर C हो जाएगा पुरातन बेवस्था की पुना पुनास्थापना चलिए तो आगला question देखिएगा friends आगला question क्या कराएगा maternity कौन था maternity कौन था तो आपका answer क्या होगा friends चलिए comment में जरूर दिजे जी sir maternity कौन था तो आपका answer होगा maternity का chancellor था option नमर A हो जाएगा चलिए तो आगला question देखिए sit down का youth किसके बीच होआ था बताईए sit down का youth किसके बीच होआ था बताईएगा चलिए ये एकदम option आपके सामने दीख रहा होगा तो option नमर C हो जाएगा फर्सा और फ्रांस के भीच होआ था तो आगला question देखिएगा friends आगला question क्या का रहा है किसने कहा था किसने कहा था कि फ्रांस जब छिकता है तो बाकी Europe को सर्दी जुकांप हो जाता है जी सर आपका answer हो जाएगा option नमर C हो जाएगा मेटरनिक ने कहा था आपको याद होगा तो अगला question देख लिजिए एकदम important question है BVI question 2023 में आपका छपने वाला है metric exam में तो आप लोग tension नहीं लिजिए ये आपको confusion करा देगा कि आप कौन सा question पढ़े है कौन सा नहीं पढ़े है तो पूरा वीडियो देख लिजिए चलिए तो विसमार के किस विद्वाम के विचाधारा से परवाबित था बताएगा जी सर तो आपका answer हो जाएगा option number B हो जाएगा हीगेल क्या हो जाएगा option number B हीगेल हो जाएगा तो अगला question देखिए अगला question क्या करा है नेपोलियन कोड में इकुल कितने कोड थे नेपोलियन कोड में इकुल कितने कोड थे बताएगा जी सर तो आपका answer होने वाला है 5 हो जाएगा और नमबर एगा चलिए तो अगला कोश्चन देखिए अगला कोश्चन है जर्मनी एबम इटली के एकिकरन के बिरुद निमनी में कौन था बताईएगा जी सर तो आपका इंसर होने वाला है और नमबर सी एह ना याद रखिएगा अस्ट्रिया ठीक है तो अगला कोश्चन द लिए किस देश का साही तेवं फिर विग्यान परेना का तुरोत रहा है चलिए तो आपका इंसर हो जाएगा ओफसन नमर भी हो जाएगा चलिए यूनान हो जाएगा ठीक है तो अगला कोश्चन देख लिजे अगला कोश्चन क्या करा है फ्रेंट्स हाना नेपूलियन ने जर्मनी में किस संग कि अस्ता आपना की आपका एंसर हो जाएगा ओफसन नमर होंपस जाएगा राइन संग की याद रखना है चलिए तो अगला कोश्चन आपके सामने फिर है लाल कुरती का गठन किस ने किया था लाल कुरती का गठन आपका एंसर क्या हो गा फ्रेंट्स तो याद रखिएगा लाल कुर्ती का गठन किसने किया था आपके सामने ओप्सन दिख रहा होगा दो को यहां दो को यहां पे हैं तो क्या हो जाएगा आपको याद रखना है तो आपका एंसर हो जाएगा फ्रेंड्स लाल कुर्ती का गठन किसने किया था चलिए तो लाल कुर्ती का गठन आपका गरिवाल्टी ने किया था चलिए आपका ओप्सन नमर डी हो जाएगा तो अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन क्या का रहा है कि किस यूद के बाद जर्मनी का एक इकरन हुआ किस यूद के बाद जर्मनी क्या एक ही करन हुआ फ्रेंट्स बताइएगा चलिए तो आपका एंसर होने वाला है सीडाउन के यूद option नमर डी यह भी हो जाएगा चलिए तो अगला question देखिएगा important question BBI question है कि जर्मेनिया का क्या था जर्मेनिया क्या था जर्मेनिया क्या था बताइएगा जी सर तो आपका एंसर हो जाएगा जर्मेनिया जर्मन राष्ट का पर्तिक था option नमर भी हो जाएगा चलिए तो आगला question देखिएगा आगला question आपका क्या है काबूर कौन था काबूर कौन था बताईएगा फ्रेंड्स तो आपका इंसर होने वाला है इटली का राजा क्या सोरी आपका इंसर होगा है आपका इंसर हो जाए इटली का परधान मंत्री ठीक है और सनमर भी हो जाएगा चलिए तो अगला कोश्चन देखते हैं अगला question है एकदम important question है आपके लिए जर्मनी के एकिकरन कभ हुआ था जर्मनी के एकिकरन आपका है ना 1871 में हुआ था याद रखिएगा option number C हो जाएगा जी sir चलिए आप लोगों को इतना तक question समझ में आ गया होगा तो आ गया होगा चैनल को चैनल पे नए होंगे तो चैनल क को subscribe कर लिजेगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करके घंटा बजा लिजिए गा ताकि आने वाले वीडियो आप तक मिलता रहेगा और इसी तरह के मज़दार वीडियो आप तक मिलता रहेगा और क्लाश 10 की पूरी जनकारिया इस वीडियो में आपको मिलेगी ठीक है तो फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ जहिन जय भारत दोस्तों